इतिहास में दर्ज है क्रांति 1857 की।
कसम उठाई वीरों ने
जुल्मां ते मुक्ति पावण की।
1857 की क्रांति, हिंदुस्तान की आजादी का पहला संग्राम। इसी क्रम में नाम आता है Bhawani जिले के Rohnat गांव का। इन्होंने अपने शौर्य और बहादुरी के दम पर सीधे अंग्रेजी हुकूमत से टकराने का फैसला कर लिया और 29 मई 1857 के दिन इन वीरों ने इकट्ठे होकर Hansi में अंग्रेजों पर हमला बोल दिया। Rohnat गांव के रणबांकुरों ने 12 अंग्रेज अफसरों को हिसार में और 11 अंग्रेजों को Hansi में मार गिराया। इसके साथ साथ इन्होंने वहां की जेलों को तोड़कर क्रांतिकारियों को भी बाहर निकाल लिया। गांव को सबक सिखाने के लिए जनरल कॉटलैंड की अगुवाई में एक टुकड़ी लेकर निकल पड़े। अंग्रेजों ने Rohnat गांव के बाहर पुट्ठी गांव के पास अपनी तोपें लगाईं और गांव पर गोलाबारी शुरू कर दी, जिससे पूरा गांव आग की ज्वालाओं में धधक उठा। जिस में अपने खौफ को जिंदा रखने के लिए अंग्रेजी सैनिकों ने पकड़े गए ग्रामीणों को तालाब के पास बरगद के पेड़ों पर सामूहिक फांसी के फंदों पर झुला दिया और उनके मृत शरीरों को कई दिनों तक पेड़ों पर ही लटकाए रखा, ताकि लोगों में दहशत बनी रहे और कोई भी उनके खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत न कर सके। अपनी लाज, अपनी इज्जत को बचाने के लिए इस गांव की औरतों ने अपने बच्चों को लेकर तालाब के पास स्थित डाब वाले कुएं में छलांग लगाकर जान दे दी। इस कुएं में कूदने से भी काफी मौतें हुईं। इतना ही नहीं, अंग्रेजी सेना ने गांव के बहुत से लोगों को गिरफ्तार किया और उन्हें Hansi में सभी को सड़क पर लेटाकर उनके जीवित शरीरों पर से बुलडोजर फेर दिया गया।
आजादी के इन वीरों के खून से पूरी सड़क लाल हो गई थी। आज भी Hansi की इस सड़क को लाल सड़क के नाम से जाना जाता है। 15 सितंबर 1857 के दिन इस गांव को बागी घोषित कर दिया गया और 13 नवंबर को पूरे गांव की नीलामी के सरकारी आदेश जारी कर दिए गए। फिर आया 20 जुलाई 1858 का दिन, जिस दिन इस गांव की सारी जमीन को पास के 5 गांवों के लोगों को कुल 8000 रुपयों में नीलाम कर दिया गया।
इस गांव की जितनी कृषि योग्य भूमि थी 20,656 बीघा, उसको नीलाम कर दिया गया सारी को। जो हमारे आस पड़ोस के गांव थे, मुजादपुर, उमरा, सुल्तानपुर, डढेरी, इन 5-6 गांवों के 61 व्यक्तियों ने वो ज़मीन खरीदी थी 8100 रुपये में।
इस नीलामी में इस गांव की लगभग 20,656 बीघे जमीन के मालिक दूसरे गांव के लोग हो गए। साथ ही अंग्रेजों ने ये आदेश भी जारी कर दिए कि इन जमीनों को rohnat गांव का वही इंसान खरीद सकता है जिसके नाम इस गांव में कुछ संपत्ति हो। 15 अगस्त 1947 के दिन देश आजाद हुआ। देश को अंग्रेजी हुकूमत से मुक्ति मिली तो इस गांव के लोगों को भी उम्मीद जगी कि अब हमारा कलंक भी मिटेगा, हमारी जमीनें, हमारे हक बहाल होंगे। देश में सरकारें बनी, अपना संविधान लागू हुआ, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। सन 1963-64 में संयुक्त पंजाब के मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरो ने इस गांव की दशा सुधारने के प्रयास किए, मगर वो काम भी पूरा नहीं हो सका और 1965 में उनकी हत्या हो गई।
20,656 बीघे हमारी नीलाम कर दी गई थी अंग्रेजों ने। हमें उसके हिसाब से पैसा ज़मीन मिलनी चाहिए। उन्होंने 57 प्लाट, 12.5 एकड़ का एक प्लाट हिसार में मंच के माध्यम से उसी टाइम घोषणा की थी, इस गांव को शहीद का दर्जा देंगे, 57 प्लाट आपको देंगे, उसमें आपकी भरपाई नहीं होती, बची हुई और ज़मीन हम इधर उधर देख के आपकी भरपाई करेंगे। वो भगवान ने प्यारे हुए। कुछ दिन के बाद वो मारे गए, उनका देहांत हो गया, हमारी बात वहाँ की वहाँ रही।
उसके बाद चौधरी बंसीलाल ने Rohnat गांव के लोगों को जमीन का हक दिलाने के लिए लगभग 68 लाख रुपए सैंक्शन कराए, जिनमें से 1.25 लाख रुपए उन्होंने गांव वालों को दिलाए। मगर Haryana के अलग राज्य बनने के बाद गांव वालों को कुछ नहीं मिला।
मात्र 1.25 लाख रुपए चौधरी बंसीलाल ने बतौर सीएम इनाम दिया और 68,000 करोड़ कितना कुछ वो क्लेम जो होया था निर्धारित है वो उसका ऐलान किया, लेकिन वो भी नहीं हो पाया, सिरे नहीं चढ़ पाई बात। वो भी मात्र 1.25 लाख रुपया गांव में बटा बस, बाकी उसके बाद कोई सुन नहीं ली।
आजाद देश का हिस्सा होने के बाद भी ये गांव आजाद देश का एक गुलाम गांव ही रहा। देश की सरकारों ने उस गांव के लिए ही कुछ नहीं किया। इसी से खफा होकर इस गांव के लोगों ने कभी गांव में ना तो tirangaa झंडा फहराया और ना ही कोई राष्ट्रीय त्योहार मनाया। और साथ ही अपने विरोध को दिखाने के लिए 15 अगस्त सन 2012 में पूरे गांव में काले झंडे फहराए गए।
जमीन हमारी, हम मोल लेने लग रहे हैं, उसके बावजूद भी उस जमीन का अंतकाल हमारे नाम नहीं होने लग रहा। जमीन के पैसे दे दिए, हमारे गांव का नाम नहीं आने लग रहा उस अंतकाल में। सबसे मेन नीलामी का कारण आज यही है।
23 मार्च 2018 शहीदी दिवस के अवसर पर खुद मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी ने Rohnat गांव में जाकर पहली बार गांव के बुजुर्ग के हाथों से tirangaa झंडा फहराया।
ऐसे कुछ मांगे जो आप लोगों की दी गई है, उन सब मांगों को मान करके और इस गांव की खुशहाली, ये मेरे लिए मुख्य पहलू है, ताकि हम कह सकें कि हमारा वो Rohnat गांव जिसने 70 साल देश आजाद होते हुए भी अपने मन में गुलामी का एक भाव लेकर के जो बैठे थे, आज से वो आजाद होकर के देश की मुख्य धारा में आए और प्रदेश में एक अच्छा मॉडल आदर्श गांव।
हमारा गांव आज भी अपने आप को एक ठगा सा महसूस कर रहा है। ठगा होने के कारण क्या है कि उन्होंने बोला था कि भी इस गांव की ज़मीन आपको वापस दिला दी जाएगी, लेकिन आज़ादी का नाम लेकर उन्होंने पक्षपात किया है। ना तो वो कोई सुविधा देके गए गांव को, और ना रोज़गार के मामले में उन्होंने कोई रिजर्वेशन रखी इस गांव की, ना कोई ज़मीन लौटाने का वादा पूरा किया, और वो अपनी तरफ से ये कह के चले गए कि आपका गांव आज़ाद है। लेकिन आज भी इस गांव के युवा, यहाँ के पढ़ने वाले, यहाँ के रहने वाले लोग अपने आप को ठगा हुआ महसूस करते हैं।
देखो भाई साहब, ऐसा है उस टाइम पे जो भी गांव, सिर्फ हमारा गांव नीलाम नहीं हुआ, और भी गांव नीलाम हुए थे, लेकिन उनको कुछ दे करके सरकार ने बहाल कर दिया था, उनको सुविधाएं दे दी गई थी उस टाइम पे। हमारा गांव ऐसा था जिसको सुविधाएं नहीं मिली और बहाल नहीं हुआ था। तो इतने सालों बाद सीएम साहब ने सुध ली थी गांव की, तो यही चाहते हैं भाई गांव को कुछ अलग सुविधाएं दी जाएं जिससे हम समाज के बराबर आ सकें।
सारी ज़मीन नीलाम हुई, कौन खरीदने वाला था, कैसे कैसे खरीदी गई, british सरकार ने क्यों नीलाम की, ये तो सारे रिकॉर्ड की बातें हैं, फिर भी सरकार कुछ नहीं कर पा रही। तो अभी उम्मीद है, जो प्रधानमंत्री जी आए थे ना, उन्होंने ये कहा था भाई लाल सड़क, लाल सड़क पर हम उनसे मिलेंगे और ये कहेंगे भाई ये लाल सड़क हमारे लोगों की खून से लाल हुई थी, आज हमारे को कुछ न्याय दो। उम्मीद है, बाकी आगे मालिक की मर्जी।